HELLO DOSTO MAI VIKAS और स्वागत है आप सभी का MAHARSHISTUDY में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा 10 का प्रश्नावली 1.2 का क्वेश्चन नंबर 3 के बारे में। तो देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन दिया है कि अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित पूर्णांकों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात करना है। ठीक है, पद दिए गए 1 2 3 और फिर ये और ये। ठीक है, तो इनका हमें एलसीएम तथा एचसीएफ ज्ञात करना है। ठीक है, तो ये भी सेम क्वेश्चन नंबर 2 की तरह लगाया जाएगा। देखिए अगर आपने क्वेश्चन नंबर 2 को नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए हम अब इसको हम फटाफट लगा लेते हैं। देखिए लगेगा कैसे, पहले 12 का हम 12 को हल करेंगे। देखिए 12, फिर ये 2 से इसको काटेंगे तो हो जाएगा 6, फिर 2 से 3 हो जाएगा, फिर इसको अब 3 से ही काटेंगे तो यहाँ लास्ट में 1 आ जाएगा। तो देखिए अब इसको हम क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे 12, फिर 2 गुणे में 2 गुणे में 3। अब आपका यदि मन हो तो 1 भी लिख लीजिए, क्योंकि 1 का इसके साथ में गुणा करेंगे तो कोई मतलब नहीं रह जाता है, इसलिए हम 1 को नहीं लिखते हैं, लेकिन कहीं कहीं ज़रूरत पड़ती है तो हम लिख भी लेते हैं। ठीक है, तो देखिए अब, अब 15 को कर लेते हैं। इसको देखिए 3 से करेंगे, 3 पचे 15, फिर 5 से 5 एक ना 5, तो इसको भी लिख लेते हैं 3 गुणे में 5। ठीक है, अब हम 21 का करेंगे, 3 सत्ते 21, 7 एक ना 7, तो 21 का हो जाएगा 3 गुणे में 7। अब देखिए अब इसमें क्वेश्चन नंबर 2 को अगर आपने आप देखेंगे तो उसमें हमने जो पेयर बनाया था, जो जोड़ा बनाया था हमने, वो दो दो का जोड़ा था। ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखिए 1 2 3 पद दे दिए। जब 3 पद दे दिए हों तब हम क्या करेंगे, हम 3 का जोड़ा बनाएंगे, एक ये, ये और ये। ठीक है, ये देखिए ये हमारा तीनों एक जोड़ा होगा, क्योंकि हमारे पास 1 2 3 कॉमा लगा के 3 पद दिए गए हैं। जब तीनों पदों को हम हल करेंगे तो जो हमारा मान आएगा वो 3 मान आया, एक मान, दूसरा मान और तीसरा मान, तो इसलिए हम देखिए 3 जोड़ा बनाया जाएगा। ठीक है, तो जब एच सी एफ लिखेंगे, एच सी एफ बराबर लिखेंगे तो हम क्या 3 लिखेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जैसे कि ये 2 है, ठीक है, 2 गुणे 2 है, तो ये भी तो जोड़ा है, लेकिन नहीं, यहाँ पर जो जोड़ा बनेगा वो 3 का जोड़ा बनेगा। तो चलिए अब एलसीएम निकाल लेते हैं। एलसीएम तो एलसीएम में अब हमारे पास क्या बचा है, पहले तो तीन लिखेंगे, गुणे में तीन के अलावा अब क्या बचा है, दो गुणे दो, दो गुणे में दो हुआ, फिर पाँच और सात है तो गुणे में पाँच और गुणे में सात। अब इसका हम गुणा कर लेंगे, तो देखिए गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा चार सौ बीस, ठीक है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए इसी प्रकार से अब ये वाला कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारा सेकंड नंबर लिख लिया सत्रह, तेईस और उनतीस, ठीक है। तो अब देखिए इसको हम निकालेंगे कैसे, ये सत्रह है तो सत्रह को हम किसी चीज़ से विभाजित नहीं कर सकते हैं, अगर विभाजित करेंगे भी तो ये पॉइंट में आ जाएगा और हमें पॉइंट में लाना नहीं है, ठीक है। अब जैसे सत्रह को दो से हम विभाजित करें तो ये कितना हो जाएगा, साढ़े आठ हो जाएगा, ठीक है। तो साढ़े आठ हमें लाना नहीं है, तो इसलिए सत्रह को सत्रह से ही सत्रह इक्यानवे सत्रह, तो हमारे पास क्या आया, सत्रह बराबर में वन आया, ठीक है, वन आया। अब उसी प्रकार से तेईस का करेंगे तो अगर तेईस का हम करें तो तेईस से ही काटना पड़ेगा क्योंकि ये और किसी से नहीं कटेगा, तो ये हो जाएगा तेईस इक्यानवे में तेईस। उसी प्रकार ट्वेंटी नाइन है तो इसको भी हम ट्वेंटी नाइन से ही काटेंगे इक्यानवे में, ठीक है। तो ये हो जाएगा क्या, एक, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एक एक एक, तो ये सब हमने एक लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर सत्रह है, तेईस है, उनतीस है, तो इसको भी लिख देते हैं सत्रह, उनतीस और तेईस। तो देखिए यहाँ पर एक का पेयर बन रहा है तीनों में, ठीक है। तो जो हमारा एच सी एफ बराबर आ जाएगा वो आ जाएगा एक, ठीक है। और जो हमारा एल सी एम आएगा वो आएगा इन सभी का गुणा सत्रह गुणे में उनतीस गुणे में ट्वेंटी थ्री और ये एक, ठीक है। तो इसको जब हम गुणा करके जो मान आएगा वो आएगा हमारा ग्यारह तीन सौ उनतालीस, ठीक है। ये हमारा दूसरा का आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब तीसरा कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम थर्ड नंबर लिख दिए, अब इसको भी हल कर लेते हैं। तो यहाँ पर है एट, तो एट को करेंगे दो चौका आठ, फिर दो से करेंगे दो दूना चार, फिर दो से करेंगे और ये एक, एक आ गया। अब छोड़ देंगे। अब फिर नौ को करेंगे तो नौ को करेंगे तीन से पहले तीन तरीका नौ, तीन तरीका तीन का नौ तीन, ठीक है, एक आ गया। अब फिर ट्वेंटी फाइव का करेंगे, इसको पाँच से करेंगे, पाँच पचे पच्चीस, पाँच एक नौ पाँच, ठीक है। अब इसमें देखिए एट बराबर में क्या आया हमारा, दो गुणे में दो गुणे में दो, ठीक है। और फिर नाइन बराबर में क्या आया हमारा, तीन गुणे में तीन, इतना ही आया। और फिर ट्वेंटी फाइव बराबर में क्या आया है, फाइव सॉरी फाइव गुणे में फाइव, ठीक है। अब देखिए इसमें हमारा पेयर कैसे बना है, ये वाला, ठीक है, ये हमारा तीनों जोड़ा बन रहा है। देखिए जोड़ा हमारा कैसे भी बन सकता है, ऐसे ही बन सकता है और ऐसे ही बन सकता है, ठीक है। तो जोड़ा यहाँ पर तीन का जोड़ा यहाँ ऊपर बन रहा है, ठीक है। तो ये हमारा एच सी एफ बराबर में आ जाएगा दो, और फिर L C M, L C M बराबर में आ जाएगा हमारा, पहले तो दो लिखेंगे, एलसीएम का रूल होता है कि जो पहले जोड़ा बने वो लिखें और जो जोड़ा नहीं बन रहा है उसको भी साथ में लिख लें। तो साथ में क्या हो जाएगा, तीन गुणे तीन, तीन गुणे में तीन, फिर गुणे में पाँच गुणे में पाँच। अब इसका हम गुणा कर लेंगे, देखिए कितना आएगा, तो ये हो जाएगा दो तीन छः, छः त्रि अठारह, पच्चीस नब्बे, और नौ पच्चीस पैंतालीस, हाँ साढ़े चार सौ आ जाएगा, ठीक है, चार सौ पचास आ जाएगा हमारा एलसीएम, और यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।